नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है Fun N Learn में। बच्चों, हमने जो कहानी पढ़ी थी समदर्शी क्लास फाइव के लिए, आज हम उसके प्रश्न उत्तर सॉल्व करेंगे। तो इसके लिए हम पहले देखते हैं कुछ शब्दार्थ, इस पाठ में आए हुए कुछ कठिन शब्द और उसके अर्थ। तो जैसे पहला शब्द है समदर्शी। समदर्शी का अर्थ होता है वह जो सभी को एक दृष्टि से देखता हो, मीन्स सबको समान रूप से इक्वली देखता हो। फिर आहिस्ते, आहिस्ते का अर्थ होता है धीरे से या स्लोली। फिर दंड, दंड का अर्थ होता है सजा या फिर पनिशमेंट। इसी तरह फोर्थ है असहनीय। असहनीय का अर्थ होता है जो सहन ना हो, जो बर्दाश्त ना किया जा सके, यानी कि अनबियरेबल। फिर है स्वस्थ। स्वस्थ का अर्थ होता है ठीक या फिर हेल्दी। फिर हर्ष विह्वल। हर्ष विह्वल का अर्थ होता है खुशी और दुख का मिला जुला भाव। जब हम बहुत खुश होते हैं उसके साथ हमें खुशी के आंसू आ जाते हैं और दुख और खुशी दोनों एक साथ आते हैं, उसे हम कहते हैं हर्ष विह्वल। और कुछ शब्द है जिसकी वाक्य रचना आपको करनी है, जैसे नींद, अस्पताल, घायल, दर्द। आप इस पाठ को पढ़कर खुद ही इसके वाक्य बना सकते हैं अपने अनुसार। जैसे आप नींद का बना सकते हैं, मुझे नींद आ रही है। इसी तरह अस्पताल, अस्पताल का आप क्या बना सकते हैं, सतीश का ऑपरेशन अस्पताल में हुआ। अस्पताल मीन्स हॉस्पिटल, नींद मीन्स आपका स्लीप। घायल, घायल मीन्स होता है इंजर्ड या हर्ट। तो घायल का आप क्या बना सकते हैं कि सतीश की आंख घायल हो गई। इसी तरह दर्द, दर्द मीन्स पेन या एक, तो आप उसका सेंटेंस कैसे बना सकते हैं, जैसे सतीश को आंख में बहुत दर्द हो रहा था। ये वाक्य रचना आप अपने अनुसार कर सकते हैं, अपने हिसाब से कोई भी सेंटेंस बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हम कुछ प्रश्न उत्तर, जिसे हमें एक वाक्य में उत्तर देना है। ये शॉर्ट आंसर है, वन वन वर्ड वाले। तो प्रश्न एक है, सतीश वंशी को किस नाम से बुलाता था? तो इसका उत्तर है सतीश वंशी को समदर्शी नाम से बुलाता था। दूसरा प्रश्न है, सतीश को कहाँ चोट लगी? कहाँ चोट लगी थी सतीश को? सतीश को आंख में चोट लगी थी। इसी तरह प्रश्न तीन है, वंशी ने सतीश की शिकायत किससे की, किससे कंप्लेन की वंशी ने सतीश की? तो इसका उत्तर है वंशी ने सतीश की शिकायत कक्षा अध्यापक जी से की। कक्षा अध्यापक means class teacher, class teacher से कंप्लेन की।
इसी तरह प्रश्न चार है, इस कहानी के लेखक का क्या नाम है? किसने लिखी है ये कहानी? Who is the writer of this story? तो इसका उत्तर है, इस कहानी के लेखक का नाम जमाल हसन है। अब देखते हैं कुछ संक्षिप्त प्रश्न उत्तर, मीन्स शॉर्ट क्वेश्चन आंसर। तो प्रश्न पाँच देखिए, वंशी को कब लगा कि उसके साथ अन्याय हुआ है? मतलब कब उसे लगा कि उसके साथ गलत हुआ है, वंशी को कब रियलाइज हुआ, ऐसा फील होने लगा? तो इसका उत्तर है, जब से सतीश ने कक्षा में प्रवेश लिया था और सभी छात्र उसे समदर्शी कहकर चिढ़ाने लगे थे, तभी से वंशी को लगने लगा कि उसके साथ अन्याय हुआ है। मतलब जब सतीश ने न्यू एडमिशन उसकी क्लास में वंशी के एडमिशन लिया और उसे समदर्शी कहकर बुलाता था और उसके साथ ही क्लास के दूसरे बच्चे भी उसे समदर्शी कहकर बुलाने लगे, तो उसके उसे ऐसा फील होने लगा वंशी को कि उसके साथ भगवान ने कुछ गलत किया है उसकी एक आंख खराब करके। इसी तरह प्रश्न छह देखिए, वंशी को किस बात का दुख ना था और क्यों? वंशी को कभी दुख नहीं होता था, वो कभी भी सैड नहीं होता था और क्यों नहीं होता था? तो कि उसकी एक आंख में प्रॉब्लम है या कुछ ऐसा। तो इसका उत्तर है, वंशी को उसकी एक आंख खराब होने का दुख नहीं था, क्योंकि वह सोचता था कि संसार में ऐसे बहुत से लोग हैं जिनके अंगों में कोई ना कोई खराबी होती है। मतलब मीन्स कि वंशी को कोई दुख नहीं होता था कि उसकी एक आंख से वो देख नहीं सकता, उसको प्रॉब्लम है, क्योंकि वो सोचता था कि इस दुनिया में, संसार में ऐसे बहुत से लोग हैं जिनको कोई ना कोई प्रॉब्लम होती ही है, इसलिए वह कभी भी इस चीज़ के लिए दुखी नहीं होता था। इसी तरह प्रश्न सात देखिए, सतीश की शिकायत करने का क्या परिणाम हुआ? मतलब कि जब वंशी ने क्लास टीचर से सतीश की कंप्लेन की तो उसका क्या रिजल्ट हुआ? तो उत्तर है, सतीश की शिकायत करने का यह परिणाम हुआ कि अब वह वंशी को और ज़्यादा परेशान करने लगा। मतलब कि अब जब से वंशी ने क्लास टीचर से सतीश की शिकायत की, कंप्लेन की, तब सतीश जो है वंशी को और ज़्यादा टीज करने लगा, और ज़्यादा परेशान करने लगा। इसी तरह प्रश्न आठ देखिए, माँ ने वंशी को क्या समझाया? वंशी की माँ ने वंशी को क्या समझाया कि जब वह दुखी हो गया कि उसकी एक आंख में प्रॉब्लम है और क्लास में उसे बच्चे चिढ़ाते हैं, तो वह दुखी हो गया और अपनी माँ के पास गया, तो उसकी माँ ने उसे क्या समझाया? तो उसका उत्तर है, माँ ने वंशी को समझाया कि तुम्हें ईश्वर ने बनाया है, वही तुम्हारे लिए कुछ करेंगे। मतलब तुम्हें भगवान ने, गॉड ने ही बनाया और वही तुम्हारी हेल्प करेंगे, वही तुम्हारे लिए कुछ करेंगे।
प्रश्न नौ देखिए, सतीश में कौन सा ऐब था? मतलब कौन सी बुराई थी उसकी, एक एविल थी या ड्रॉबैक थी सतीश की? तो इसका उत्तर है, वैसे तो सतीश अच्छा लड़का था, लेकिन उसमें एक बड़ा ऐब था, मीन्स बुराई थी कि वह जब दूसरे में कोई कमी देखता तो फिर वह उसका मजाक बनाता था। मतलब जब सतीश वैसे तो एक अच्छा लड़का था, एक गुड बॉय था, लेकिन जब वो देखता था कि सामने अगर किसी में कोई प्रॉब्लम है या फिर कुछ कमी है या तो वो क्या करता था, उसके ऊपर हंसता था, जोक बनाता था, उसका मजाक बनाता था। यही उसमें एक कमी थी, एक ऐब था। अब चलिए हम कुछ देखते हैं विस्तृत प्रश्न उत्तर, मीन्स लॉन्ग, थोड़ा लॉन्ग आंसर, क्वेश्चन आंसर। तो प्रश्न दस देखिए, सतीश को अपनी गलती का एहसास कब हुआ? मीन्स सतीश को कब यह रियलाइज हुआ कि वो उसने वंशी के साथ गलत किया है या उसने अपनी आंख से पट्टी निकाल कर गलत किया है, ये उसको अपनी गलती का एहसास कब हुआ? तो इसका उत्तर है, जब सतीश की आंख से खून रिस रहा था, जो कि बड़ा खतरनाक हो सकता था और डॉक्टर ने ऑपरेशन के लिए बोला था, तब सतीश घबरा गया और समझ गया कि सब उसकी ही गलती है। वह भी वंशी की तरह सहनशील होता और अपनी आंख से पट्टी ना खोलता तो उसके साथ ऐसा नहीं होता। मीन्स जब वंशी ने उसके पास आकर सतीश के उसे समदर्शी कहकर बोला और बोला दिखाई तो दे रहा है, तो सतीश बहुत गुस्से में आ गया और उसने अपनी आंख से जो बैंडेज या पट्टी लगी हुई थी उसे निकाल दिया, जिससे कि उसकी ब्लीडिंग होने लगी उसकी आंख से और उसे अनबियरेबल पेन होने लगा और डॉक्टर ने कहा अब इसका ऑपरेशन करना पड़ेगा। तब जाकर सतीश को ये रियलाइज़ हुआ कि उसने बहुत गलत किया, अगर वो भी इतना पेशेंस रखता जैसे कि वंशी है वैसा, तो आज उसके साथ ऐसा नहीं होता। उसे तब अपनी गलती का एहसास हुआ। इसी तरह देखिए प्रश्न ग्यारह, सतीश दर्द से बेहाल क्यों हो गया था? तो इसका उत्तर है, जब वंशी ने उसे कहा क्यों भाई सब दिखाई तो दे रहा है ना, तब सतीश गुस्से में आ गया और उसने अपनी आंख की पट्टी उतार दी और आंख बुरी तरह से लाल थी, रेड हो गई थी एकदम, और आंख की झिल्ली में से खून रिस रहा था, ब्लीडिंग हो रही थी। इस कारण सतीश दर्द से बेहाल हो गया, मीन्स उसको बहुत पेन हो रहा था सतीश को। तो ये थे इस पाठ के कुछ प्रश्न उत्तर, और अगर आपको कोई और डिफिकल्टी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हैं। अब हम फिर मिलेंगे आपको एक नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.